जय हिंद साथियों, ALP Technician और आरपीएफ के एग्ज़ाम डेट के बारे में न्यूज़पेपर में एक अपडेट आया है। क्या कुछ उसमें लिखा है हम लोग देखने वाले हैं कि आखिरकार ALP Technician और आरपीएफ का एग्ज़ाम डेट कब तक रहने वाला है। वहीं आप लोगों को बता दें तो फिर से आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी टीसीएस ही है, आपका जो है टीसीएस एग्ज़ाम करवाएगा, ठीक है। तो क्या कुछ इसमें है वो अपडेट हम लोग देखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
यदि आप लोग रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे मास्टर बुक ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस बुक में आप सभी लोगों को मिलने वाले हैं one liner previous year question, जो कि रेलवे में 2018 से लेकर 2024 के बीच में जितने एग्जाम हुए हैं उन सभी को कवर किया गया है। इसमें भौतिक विज्ञान के 500 क्वेश्चन, रसायन विज्ञान 500 क्वेश्चन, जीव विज्ञान एक हजार सतासी क्वेश्चन, जबकि कंप्यूटर का दो सौ तिरानवे क्वेश्चन, इतिहास का 500 क्वेश्चन, संविधान 500 क्वेश्चन, अर्थशास्त्र 500 क्वेश्चन, भूगोल का 500 क्वेश्चन और एनटीपीसी का 1000 क्वेश्चन। इतना सारा आपको मिलता है सिर्फ सिर्फ पचास रुपए में आप लोगों को ये PDF प्रोवाइड किया जा रहा है। जबकि इसमें टोटल क्वेश्चन जो होते हैं उनकी संख्या आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तिरपन सौ प्लस क्वेश्चन है। अगर यहाँ पे हम लोग ये क्वेश्चन को और पैसा से डिवाइड किया जाए तो एक रुपए में आप लोगों को एक सौ छह क्वेश्चन दिया जा रहा है, जो कि ऐसा YouTube पे अभी तक आप लोग नहीं देखे होंगे। एकदम मिनिमम प्राइस लगाए हैं, जितना कम से कम हो सकता है। और पेज की बात करें इसमें तो इसमें पेज एक सौ दो है। एक पेज में ये जो आप देख रहे हैं ये बुक का फ्रंट पेज है, जबकि एक सौ एक पेज में ये टोटल बुक जो है वो खत्म है। तो इतने कम पेज में और सटीक बुक बनाया गया है ये आप लोगों के लिए। अगर आप लोग ALP technician, NTPC, JE, group D, RPF या पैरामेडिकल कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं आप लोग रेलवे के, सभी के लिए ये बुक मास्टर बुक जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आप लोग अगर इस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप इस पर संपर्क करके वहीं से आप लोग ये PDF खरीद सकते हैं।
तो साथियों, न्यूज़पेपर में जो अपडेट आया है आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, रेलवे ने किया परीक्षा एजेंसी का चयन, जल्द घोषित होगी परीक्षा कार्यक्रम, ठीक है। यहाँ पे रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ और सहायक लोको पायलट यानी ALP भर्ती परीक्षा के बारे में यहाँ कुछ पॉइंट लिखे गए हैं, ठीक है। अगर बात किया जाए तो ये कहाँ का न्यूज़ है, तो ये, ये है आप यहाँ पे देख सकते हैं अजमेर का। यहाँ पे लिखा सीधा, रेलवे बोर्ड भर्ती की ओर से रेलवे सुरक्षा बल और सहायक लोको पायलट की सीधी भर्ती के लिए जल्द ही परीक्षा तिथियों की घोषणा की जाएगी। रेलवे ने परीक्षाएं आयोजित कराने के लिए परीक्षा एजेंसी का चयन कर लिया है, अब जल्द ही परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर दिया जाएगा। आगे पढ़ा जाए तो यहाँ पे लिखा है, रेलवे की ओर से रेलवे सुरक्षा बल और कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की भर्ती के लिए चौदह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को आवेदन आमंत्रित किए गए थे। आवेदन के पाँच माह बाद भी आरआरबी की ओर से परीक्षा कार्यक्रम जारी नहीं किए जाने से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं। इसी तरह से लोको पायलट के रिक्त पदों पर भर्तियों के लिए सत्रह जनवरी को ही आवेदन आमंत्रित कर लिए गए थे। इसके बाद से आवेदक भर्ती प्रक्रिया शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन नौ माह गुजर जाने के बाद भी परीक्षा कार्यक्रम घोषित नहीं किए जाने से अभ्यर्थियों में गहरा रोष व्यक्त है। लेकिन अब ये इंतजार समाप्त होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे अगर देखा जाए ऊपर तो इसी साल के अंत में परीक्षाएं रेलवे अधिकारियों के अनुसार जल्द ही रेलवे सुरक्षा बल और सहायक लोको पायलट भर्ती के लिए परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर दिया जाएगा। रेलवे की ओर से दोनों परीक्षाओं के आयोजन के लिए परीक्षा एजेंसियों का चयन कर लिया गया है। इन दोनों परीक्षाओं के लिए जल्द ही परीक्षा तिथि घोषित करने के साथ ही प्रवेश पत्र जारी कर दिए जाएंगे। वे परीक्षाएं नवंबर व दिसंबर में आयोजित की जा सकती हैं, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें यही बात है कि नवंबर और दिसंबर में परीक्षाएं की जा सकती हैं। अभी आप लोग यहाँ पे कहने वाले हैं कि सर इसमें Technician के बारे में कुछ भी बातें नहीं कही गई हैं, तो आप लोगों को हम बताते हैं Technician के बारे में, ठीक है। देखिए पहले इसके वीडियो जो हम बनाए थे उसमें बताए थे आप लोगों को कि ALP का एग्जाम नवंबर में होगा और यहाँ पे Technician का दिसंबर में। बिल्कुल मैं अपनी ही बात पे रहूँ, रहूँगा हमेशा, ठीक है, क्योंकि जो भी बातें हैं आप लोगों को बताए हैं वो फैक्ट के अनुसार बताए थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आर्टिकल में ये कंफर्म कर दिया गया है इस न्यूज़पेपर के आर्टिकल में कि आपका एग्जाम डेट कब होने वाला है। अगर ALP का एग्जाम 15 नवंबर से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, और ये पूरा नवंबर ले जाता है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में आपका आरपीएफ होता है, मान लिया जाए 1 दिसंबर के आसपास स्टार्ट होता है और ये 10 दिसंबर तक चलेगा, ठीक। तो इसमें आपका एग्जाम आरपीएफ का हो जाएगा। फिर Technician की बारी आती है, यानी एक हफ्ते बाद, अगर एक हफ्ते बाद नहीं 20 दिसंबर से भी स्टार्ट हो जाता है तो आपका दिसंबर लास्ट तक ये एग्ज़ाम Technician का भी खत्म हो जाएगा। या हो सकता है एक दो दिन, दो चार दिन जनवरी में चला जाए 2025 में, लेकिन ये है कि संभावना 100% बन रहा है कि यहाँ पे Technician का एग्ज़ाम दिसंबर तक ये भी करवा लिया जाएगा, ठीक है। तो जो भी अपडेट था आप लोगों को बता दिए हैं।